दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि किन संकेतों से पता चलता है कि हम पर शनी देप का प्रकोप है। और इस वीडियो में हम बताएंगे कि शनी देप के प्रकोप से कैसे बचा जाए। और वो भी कुछ आसान से उपायों के माध्यम से। आइए समझते हैं कि कैसे शनी देप के प्रकोप से बचा जाए। आइए जानते हैं वो साधारन से उपाय क्या हैं जिनको नियम और सहियम के साथ करने से शनी देप के प्रकोप से बचा जा सकता है। पांच वस्तुओं का दान तिल का, तेल का या सरसो के तेल का, लोहे का, उरद की दाल का, काला कंबल इन में से कम से कम एक वस्तु का दान करें तांबे की लोटे का उपयोग शनिवार के दिन तांबे की लोटे का उपयोग करके शिपजी पर जल चड़ाएं पीपल की ब्रक्ष की पूजा सुभे स्नान करके शनिवार के दिन पीपल के पेड में जल जड़ाएं और साथ परिक्रम्मा करें और श्राम को उसके नीचे तेल का दिया जलाएं एक कटोरी तेल शनिवार के दिन सुभा एक कटोरी में तेल लेकर उसमें अपना चहरा देखे और फिर उस तेल को किसी को दान कर दे मंत्र जाप एवं नीला फूल शनिवार के दिन शनी देप की पूजा करते समय उनको नीला फूल अरपित करें और उनके मंत्र का 108 बार जब करें जो कि हर सनिवार को करें मंत्र ओम शम शनी चराये नमा हनुमान 40 पार्ट हर शनिवार को हनुमान 40 का पार्ट करें और बानरों को गुड़ एवं चने खिलाएं किसी भी शनिवार को मास मदीरा का सेवन ना करें तो ये थी वो बातें जिनके माद्यम से आप शनी के प्रकोप को शांत कर सकते हैं वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए जिससे ऐसी ही अन्य वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए अगर किसी ओर टोपिक पर आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट पोक्स में लिख कर हमें बता सकते हैं जिससे हम उस टोपिक पर भी वीडियो बना कर आपके लिए लाइं जै शनी देव